विद्धाज आज 11 अक्तुपर हो गया है जी अलवर की जो एक आजमंडी है इसमें अभी भी बीज भी रहा है बीज अपने किसान भायू जिनकी फ़सल थोड़ी खराब हुई है वो लेट तक लगा रहे हैं और अपने MP के भी किसान यहां बीज लेने आ रहे हैं अब एंपी और सांजपूर मेंने अभी सांजपूर के यहीं किसान बेटे हुए है नदरपूर गाओं के तो उन्हों लिया तेरे तन माल एक पार्टी जीरापूर की है मुक्रेश पार्टीदार है उसने ओडर माल मंगाया है चार साड़े चार तन माल पैसे आकाउंट डाल द है अब भी तीन गाड़े मंडी में है जी अपनी अपनी आ जाएगी यहारो मेनम चलो हो जाएगी तो किसान इस साल खुस हो जाएंगे तो इससे प्याज के फसल में कितना फाइदा है नुक्सान नुक्सान नहीं है देखो इतना बड़ा चेत्रे जो चार परसंट को नुक्सान होता ही है लेकिन इतना को ज्यादा नुक्सान नहीं है फसल में थीक पाची फसल है हम भी कही गाओं में जाकर प्याजों को देख रहे हैं लेकिन जो जमीन इतनी प्यास ही अलवर रखी तो में जो पानी भर पानी चलेगा प्याज अपने पास तो यह पूरा में चलेगा जो किसान मंगाएं कहीं कभी मंगाएं राजस्थान का मंगाएं पंजाब को मंगाएं वह पहले बुक कराएंगा जबी उसको माल मंगा के देंगे झाली करता हूं अपना प्याज का काम बीज को किसान को उपलट कराते हैं अलवर में भी लग रह रहा है हाँ जयादा करके MP जाराए अलवर में नहीं लग रहा है हरेना में जारा वाए जो कुछ खराब हुए न उन्हें हमारे अलवर के तो प्याज परली मंदि में बेचता हूं पानी तंगी के नीचे प्याज बेचता हूं और नगत पैमिंट किसानों के लिए किसान भाई खूब प्याज लाएं अच्छी विक्री किसान को संत्यूश करके बेचते हैं